हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल, this is Ram Khan and I back with another video. तो गाइस जैसे कि आप लोग जानते हैं कि आज है संडे और संडे होता है हमारे चैनल पर फंडे, जिसमें मैं आप लोगों के सारे क्वेश्चंस उठाकर प्रॉपर्ली उनके आंसर देने की कोशिश करता हूं जो कि आप मुझसे लास्ट वीक पूछ चुके होते हैं। तो इस वीडियो में भी मैंने आप लोगों के कुछ ना कुछ क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं, तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है गाइस, इसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हो सकता है इस वीडियो में आपका भी कोई ना कोई क्वेश्चन शामिल हो। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले गाइस अगर अभी तक आपने इस लाल कलर के चमत्कारी बटन पर क्लिक नहीं किया है तो इस पर क्लिक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसका फ़ायदा होगा गाइस कि इन फ्यूचर में अपनी कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप मेरी कोई भी वीडियोज़ मिस नहीं कर पाएंगे। तो गाइस स्टार्ट करते हैं हमारे sunday qna का पहला क्वेश्चन। लिखा है इंडियन मॉम पूनम ने, hi sir, I have not received email of YouTube monthly report for the month of July from YouTube creator. Every month आता है बट जुलाई का नहीं आया, आपको आया कि ईमेल? तो मैडम बताना चाहूँगा कि यूट्यूब हर महीने की दस तारीख से बीस तारीख के बीच में सारे क्रिएटर्स को मंथली रिपोर्ट ईमेल के जरिए सेंड कर देता है। अगर किसी मंथ आपको रिपोर्ट नहीं मिले, जैसे इस मंथ की रिपोर्ट किसी भी क्रिएटर की अभी ज़्यादातर नहीं आई है, काफ़ी सारे लोगों के मेरे पास ईमेल्स आए थे, तो घबराने वाली कोई भी बात नहीं है गाइस। यूट्यूब पच्चीस या छब्बीस तारीख तक आपको हर महीने की रिपोर्ट सेंड कर देता है। तो दस से बीस तारीख तक वेट किया कीजिए रिपोर्ट का। अगर बीस तारीख तक नहीं आए तो पच्चीस या छब्बीस तारीख तक आपको हंड्रेड परसेंट यूट्यूब की तरफ से ऑफिशियली मंथली रिपोर्ट जीमेल के जरिए मिल जाएगी। तो इसमें टेंशन वाली कोई भी बात नहीं है। बाई चांस रिपोर्ट नहीं भी आए तो भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आपकी जो स्ट्रेटजी है, आपकी जो एनालिटिक्स है, वो आप जाके अपने क्रोम ब्राउजर में चेक कर सकते हैं। अगला जो कमेंट है वो लिखा है मिस्टर रोहित ने, सर आपका वॉइस बहुत अच्छा साउंड दे रहा है, प्लीज़ एक वीडियो बनाइए, आप कैसे माइक यूज़ करते हैं। तो, तो ब्रदर बताना चाहूँगा मैं अपनी सारी वीडियो शूट करने के लिए बोया का एम वन माइक यूज़ करता हूँ, जो कि इस टाइम मेरे चेस्ट पर लगा हुआ है। अगर आपको इसके अनबॉक्सिंग वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल पर सर्च कर सकते हैं। रही बात इस माइक को यूज़ करने की, तो मैं इसकी क्लिप के जरिए इसको यहाँ अपने चेस्ट पर फिक्स कर लेता हूँ और इसका जो three point five M M का जैक है उसको मैं अपने मोबाइल में फिक्स करने के बाद ओपन कैमरे से अपनी वीडियो शूट कर लेता हूँ, जिसके जरिए ओपन कैमरे की हेल्प से और बोया एम वन माइक की हेल्प से मेरी साउंड क्वालिटी थोड़ी बहुत इंप्रूव हो जाती है। और next question is from Tahura Tahu, लिखती हैं सर लाइव आइए, हमें आपको लाइव देखना है। तो मैडम बताना चाहूँगा मेरा भी बहुत ज़्यादा दिल है आप लोगों के साथ लाइव आकर बात करने का, लेकिन एक प्रॉब्लम है, मैं जहाँ पर वीडियो शूट करता हूँ, ये मैं अपनी छत पर वीडियो शूट करता हूँ और यहाँ पर नेटवर्क की बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है। इनफैक्ट जब भी डेटा ऑन करता हूँ तो यहाँ पर एक मैसेज भी सेंड नहीं हो पाता है, लेकिन जब भी मैं अपने नीचे जाता हूँ, अपने रूम में, अपने वरांडा में, अपने आंगन में, तो बहुत अच्छे नेटवर्क आ जाते हैं। तो इस वजह से मैं यहाँ पर वीडियो शूट नहीं कर सकता, क्योंकि लाइव स्टार्ट करने के लिए बहुत ही बढ़िया नेटवर्क की ज़रूरत होती है, जो कि यहाँ पर बिल्कुल भी नेटवर्क है नहीं। इन केस अगर मैं अपने घर में नीचे शूट करूँगा तो आपको मालूम है कि मेरी ये जॉइंट फैमिली, बहुत ज़्यादा शोर शराबा मेरे घर में रहता है। तो इन फ्यूचर मैं ट्राई करूँगा कि कोई ऐसी लोकेशन सर्च कर लूँ जहाँ पर नेटवर्क की भी दिक्कत ना हो और शोर वगैरह भी ना हो, जिसके ज़रिए मैं आप लोगों से लाइव आकर लाइव बात कर सकूँ। तो बहुत जल्द लाइव आने की कोशिश करूँगा, जब तक के लिए स्टे ट्यून्ड। अगला जो कमेंट है वो लिखते हैं Zaid gaming studio, sir one last question, sir मैंने अपने सब्सक्राइबर्स हाइड किए हुए हैं, तो जब मेरा चैनल रिव्यू में जाएगा तो प्रॉब्लम तो नहीं होगी सर, रिप्लाई कर दीजिए।
नो ब्रदर, बिल्कुल भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन मेरी राय आपको यह है कि जब भी आपके चैनल पे वन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएं तो आप अपने सब्सक्राइबर हाइड से अनहाइड कर दीजिए, उससे आपके चैनल का ग्रोथ रेट बढ़ जाएगा। और जब भी आपका चैनल रिव्यू में जाएगा तो डजेंट मैटर आपके सब्सक्राइबर हाइड हो या ओपन हो, उससे रिव्यू में और मोनेटाइजेशन में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। अगला जो कमेंट है वो लिखा है आसिया अवैस ने, वॉच टाइम कैसे कंप्लीट होगा, इतनी सारी वीडियोस अपलोड कर दी हैं। तो मैडम बताना चाहूँगा, अगर आपने यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा वीडियोस अपलोड कर दी हैं और अभी तक आपका वॉच टाइम कंप्लीट नहीं हुआ है तो कहीं ना कहीं आपके थंबनेल में या फिर आपके कंटेंट में कमी है। फर्स्ट टिप ये है मैम कि अपने थंबनेल को पहले से ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने की कोशिश कीजिए। सेकंड टिप ये है कि अपने कंटेंट पर फोकस कीजिए। एक बार आपका कंटेंट बढ़िया हो जाएगा और आपका थंबनेल फर्स्ट क्लास हो जाएगा तो लोग आपकी वीडियोज़ पर क्लिक करने के लिए मजबूर हो जाएंगे। और जब कोई पर्सन आपकी वीडियो पर क्लिक करेगा और जब उसे अंदर का कंटेंट पसंद आएगा तो वो वीडियो को कंप्लीटली वॉच करेगा। इस तरह यूट्यूब आपके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सजेशन में भेजना स्टार्ट कर देगा और धीरे धीरे आपका वॉच टाइम इंक्रीज होने लगेगा। अगला जो कमेंट है वो लिखा है अतीक पॉइंट ने, इतना अच्छा बोलना कहाँ से सीखा आपने? तो मेरे भाई कोई बोलना सीखा वीखा नहीं है मैंने। जैसे कि मैं अपनी प्रीवियस वीडियो में मेंशन कर चुका हूँ कि जब भी मैं यहाँ पर वीडियो बनाने के लिए बैठता हूँ तो वीडियो शूट करने से पहले मैं कैमरे को ओपन करके जो भी स्क्रिप्ट मेरे माइंड में होती है उसको चार पाँच बार रिपीट कर लेता हूँ ताकि मुझे वीडियो के टाइम कोई भी दिक्कत ना हो और वीडियो आसानी से शूट हो जाए। तो ये कुछ टिप्स हैं जिनको मैं फॉलो करता हूँ और अपने टॉकिंग स्टाइल पर थोड़ा सा इंप्रूवमेंट करने की डे बाई डे कोशिश करता रहता हूँ। इसी की वजह से शायद आपको मेरे बोलने का स्टाइल पसंद आता है। इन फ्यूचर कभी भी मेरे टॉकिंग स्टाइल में आप में से किसी को भी दिक्कत लगे तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं उसको इंप्रूव करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। अगला जो कमेंट है वो लिखा है Indian gaming channel I G C ने, सर फाइव के पर रूम टूर कराइए अपना। तो ब्रदर फाइव के तो मेरे सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो गए हैं आप लोगों की लव एंड सपोर्ट की वजह से, लेकिन रूम टूर कराने के लिए मैंने सोचा है कि मैं जब भी अपने चैनल पर टेन के सब्सक्राइबर्स का माइलस्टोन क्रॉस कर लूँगा उसके बाद अपने चैनल पर रूम टूर की एक वीडियो लेकर आऊँगा। और रूम टूर भी गाइस ऐसा है कि आप लोग देखकर शौक हो जाएंगे कि मैं कहाँ बैठकर वीडियोज़ बनाता हूँ। Let's go with our next question. लिखा है टेक्निकल ए के वी ने, सर अगर कोई यूट्यूबर की फर्स्ट पेमेंट आ जाए और वो वीडियोस बनाना बंद कर दे तो क्या उसकी पेमेंट आएगी या नहीं, या कोई फ़र्क पड़ेगा उसकी अर्निंग में? बहुत बड़ा फ़र्क पड़ेगा ब्रदर, क्योंकि जब भी आप यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड करते हैं और जब तक आप यूट्यूब पर videos day by day upload करते रहते हैं तो यूट्यूब आपकी पिछली वीडियोज़ को भी सर्च में भेजता रहता है। लेकिन जहाँ पर आपने यूट्यूब पर वीडियोज़ बनाना स्टॉप करी तो यूट्यूब आपकी जो पुरानी वीडियोज़ हैं उनको भी सर्च में भेजना धीरे धीरे कम कर देता है, जिससे हल्के हल्के आपकी अर्निंग भी डाउन होना स्टार्ट हो जाती है। तो अगर आपकी फर्स्ट अर्निंग आ गई है तो आप ये मत सोचें कि हर महीने आपको यूट्यूब की तरफ से अर्निंग होती ही रहेगी। आपको उसके लिए रेगुलर वीडियोस अपलोड करनी पड़ेंगी, डे बाय डे मेहनत करनी पड़ेगी, अपने कंटेंट को डेली इंप्रूव करना पड़ेगा, तब जाके आपको हर महीने यूट्यूब की तरफ से अर्निंग होना स्टार्ट हो जाएगी। अगला जो कमेंट है वो लिखा है सोशल मीडिया ने, कोई ऐसा वीडियो नहीं मिला आज तक जो ख़राब हो, you and your content always awesome. Thank you so much brother. जब भी वीडियो बनाता हूँ तो कोई ख़ास खुशी नहीं होती, लेकिन जब आप लोगों के इस टाइप के प्यार भरे कमेंट आ जाते हैं तो दिल अंदर से बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, मोटिवेशन मिलती है कि मेरी वीडियोस लोगों को पसंद आ रही हैं और मुझे अपने कंटेंट पर इंप्रूवमेंट करके न्यू न्यू वीडियोज़ आपको देनी चाहिए।
तो इस कमेंट के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, लव you all. बढ़ते हैं हमारे sunday qna के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लिखा है टेक्निकल ए के वी ने, सर यूट्यूब कोर्स का वीडियो बनाइए प्लीज़। तो ब्रदर बताना चाहूँगा कि यूट्यूब कोर्स तो मैं अपने चैनल पर नहीं ला सकता क्योंकि वो होता है पेड, उसके लिए मुझे आप लोगों से कुछ ना कुछ पैसे लेने पड़ेंगे और मैं नहीं चाहता कि youtube tips के लिए मैं किसी से कुछ ना कुछ मनी अचीव करूँ। मैंने ये चैनल खोला था गाइस फ्री में नॉलेज देने के लिए। इन फ्यूचर आपको कभी भी कोई भी दिक्कत हो, कुछ भी यूट्यूब के बारे में समझ में नहीं आ रहा हो, कुछ भी हेल्प चाहिए हो तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं। चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपकी प्रॉब्लम को वहीं पर सॉल्व कर दूंगा और आपको यूट्यूब कोर्स की कोई भी कमी महसूस नहीं होगी। अगला जो कमेंट है वो लिखा है नेहा व्लॉग्स ने, आपका चैनल मोनेटाइज हो गया है राम जी। जी मैडम, बताना चाहूँगा कि मेरा चैनल फाइनली सक्सेसफुली मोनेटाइज हो चुका है। लगता है आपको अभी तक यूट्यूब की तरफ से मेरी किसी भी वीडियो पर एड्स शो नहीं हुआ, पता नहीं क्या कर रहा है YouTube. Let's go with our next question. लिखा है वी एन के टेक हिंदी ने, भाई मेरे एडसेंस का page C T R today thirteen point forty five percent हो गया है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना, प्लीज़ रिप्लाई ब्रो। तो ब्रदर बताना चाहूँगा आपका एडसेंस का पेज सी टी आर या फिर एडसेंस का सी टी आर अगर दस परसेंट से या बारह परसेंट से ज़्यादा जा रहा है लगातार दो या तीन दिन तक तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर एडसेंस का सी टी आर आपका दस या बारह परसेंट एक दो दिन तक जाता है उसके बाद नॉर्मल हो जाता है तो कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। मेरी राय यह है गाइस कि अगर आपका चैनल मोनेटाइज हो गया है तो प्लीज़ दिन में एक बार अपना सी टी आर ज़रूर चेक किया कीजिए। Let's go with our next question. लिखा है जेकब यू एस ए ने, amazing work really, if you want improvement of this video we could help you for this, visit my channel. No brother, thank you so much. I want improvement the quality of my video by dint of my hard work and my lots of practice, so no need to any type of shortcuts. Anyways thank you so much. Sorry guys for the location change, जहाँ पे मैं वीडियो शूट कर रहा था तो मेरे फेस पर बहुत ज़्यादा धूप आने लगी थी गाइस, अभी भी साइड से आ रही है तो मैंने थोड़ी सी लोकेशन चेंज कर दी। इस वीडियो को जल्द से जल्द फिनिश करते हैं गाइस और पढ़ते हैं हमारे sunday qna का लास्ट क्वेश्चन। लिखा है गिलमान भाई ने, which is your favourite YouTuber. तो गाइस बताना चाहूँगा कि रोहित खत्री फिटनेस के नाम से एक चैनल है, रोहित भाई मेरे फेवरेट यूट्यूबर हैं। जब दो हज़ार सत्रह में मैंने यूट्यूब पर वीडियोस देखना स्टार्ट की थी गाइस तो सबसे ज़्यादा रोहित भाई की ही वीडियोस देखा करता था। इनफैक्ट गाइस रोहित भाई का ही चैनल पहला चैनल है जो मैंने अपने यूट्यूब पर सब्सक्राइब किया था, उससे पहले मैंने कोई चैनल सब्सक्राइब ही नहीं किया था। तो गाइस रोहित भाई मेरे आइडियल हैं, उनकी वीडियोस पहले बहुत ज़्यादा देखा करता था। अब तो मैंने एक्सरसाइज वगैरह करना बंद कर दिया तो उनकी वीडियोस अब कम ही देखता हूँ, लेकिन फिर भी उनकी वीडियोस कभी नोटिफिकेशन में आ जाती है तो मैं देखना नहीं भूलता हूँ। तो रोहित भाई मेरे बेस्ट यूट्यूबर हैं। I hope आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। तो उम्मीद करता हूँ गाइस कि आज की इस वीडियो में मैंने अच्छी तरह से आपके सारे क्वेश्चन के आंसर दे दिए होंगे और धूप अभी भी मेरे चेहरे पर साइड से पड़ रही है तो वीडियो को करते हैं यहीं पर फिनिश। गाइस अगर आपका भी कोई क्वेश्चन हो, आप चाह रहे हैं कि मैं आपके किसी भी क्वेश्चन का आंसर दूँ तो आप मुझे इस वीडियो में आस्क ahram लगाकर कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट qna video जब भी बनाऊंगा तो आपका क्वेश्चन जरूर सिलेक्ट करूंगा। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही गाइस, मिलते हैं आपसे फिर किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक के लिए always work hard but never give up. Hit video होंगी ज़्यादा, ये है टेक्निकल ahram का वादा।